U P के Agra में शादी का झांसा देकर एक दलित युवती के साथ रेप का मामला सामने आया है। आरोप है कि पंडित अवि दुबे नाम के लड़के ने पहले युवती को नशीला पदार्थ देकर बलात्कार किया और फिर बाद में ये कहकर उसे बरगला दिया कि वो उससे जल्दी शादी कर लेगा। पीड़िता के मुताबिक वो दिल्ली में अकेले रहती थी और प्राइवेट नौकरी करके अपना गुजारा चलाती थी। वारदात के बाद आरोपी अमित दुबे उसके साथ रहने लगा और पिछले तीन साल से वो शादी का झांसा देकर उसके साथ रेप करता रहा। पिछले कुछ दिनों से आरोपी ने पीड़िता से बातचीत बंद कर दी, जिसके बाद पीड़िता को पता चला कि आरोपी अमित दुबे पच्चीस नवंबर को घर वालों की मर्जी से किसी और के साथ शादी कर रहा है। इस खबर से परेशान होकर पीड़िता Agra के मलपुरा थाने में अपनी शिकायत लेकर पहुंची, लेकिन उसकी फरियाद UP Police ने नहीं सुनी। पीड़िता के मुताबिक थानेदार ने उसे ये कहकर चलता कर दिया कि दिल्ली में जहां पीड़िता रहती थी वहीं शिकायत दर्ज कराओ।
अ, क्या क्या मामला है आज जो आप यहाँ थाने में आई हैं?
वो जो मैं उसके साथ में रहती थी, अमित के साथ में रहती थी, वो किसी और से शादी कर रहा है।
किसके साथ में? कितने साल से आप साथ रहती थी?
लगभग सात साल तो मतलब हो गए, वैसे कांटेक्ट में थे। तीन साल से दिल्ली में हम लोग एक ही साथ रह रहे हैं।
दिल्ली किस जगह?
करोल बाग, बापा नगर।
तो अब क्या समस्या आ रही है आप?
मैं उसके साथ रहना चाहती हूँ।
नहीं तो वो क्या कह रहा?
वो किसी और से शादी कर रहा है।
ये आपको कैसे पता चला?
मुझे उसके दोस्त ने मुझे कार्ड दिया, जब मुझे पता चला। उसने बोला था कि शादी फिक्स हो गई है पर कंफर्म नहीं हुई है, मतलब मैं शादी नहीं करूँगा। हमेशा से मेरे से यही बोला, मैंने मना कर दिया।
तो आज आप कहाँ पे आई हो आज?
आज मैं यहाँ पे आई मल्लम मल मलकपुरा थाना, मल्लपुरा, Agra.
जनपद कौन सा है ये? अच्छा, तो क्या चाहते क्या हैं आप?
मैं उसके साथ रहना चाहती हूँ।
Agra के जारुआ गांव का रहने वाला आरोपी अमित दुबे शादी की तैयारियां कर रहा है और पीड़िता इंसाफ के लिए दर दर भटक रही है। सवाल तो ये भी है कि लव जिहाद के नाम पर सियासत करने वाले नेता क्या एक दलित बेटी को इंसाफ दिलाने आगे आएंगे। Bureau report, the Shudra.